आज का हमारा नया टॉपिक है Inverse Laplace Transform. ठीक है, अभी तक हमने पढ़ा था Laplace Transform. ठीक है, तो Laplace Transform क्या होता था? L capital F of T equal to small F of P होता था ना। अब क्या हो गया, इसका इनवर्स हो जाएगा, मीन्स इसका क्या हो जाएगा, देखो ये उल्टा हो जाएगा, L inverse small F of P equal to capital F of T. ठीक है, ये हो जाएगा। और हमने Laplace Transform के जो फॉर्मूले पढ़े थे, फर्स्ट हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था, वन, वन का लाप्लास क्या होता है, तो इसका होता था वन अपॉन पी होता था ना। अब इसका क्या हो जाएगा, इनवर्स, तो L inverse one upon P का कितना हो जाएगा, वन। ठीक है, और पढ़ा था हमने एल ई की पावर ए टी का। ठीक है, इसका क्या होता था, one upon P minus A होता था। ठीक है, तो अब इसी का उल्टा कितना हो जाएगा, L inverse one P minus A. अब इसका एल इनवर्स कितना हो जाएगा, Inverse Laplace, देखो ये हो जाएगा ए की पावर ए टी। ठीक है, अब हमने क्या पढ़ा था, एक पढ़ा था हमने कि एल टी का, ठीक है, टी की पावर एन का फैक्टोरियल अपॉन पी की पावर एन प्लस वन होता था ना। ठीक है, अगर हम इसी का उल्टा कर दे कि एल इनवर्स, ठीक है, वन अपॉन पी की पावर एन का, ठीक है, यहाँ पे एन प्लस वन था, ये एन है, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा, टी की power N minus one upon N minus one का फैक्टोरियल। कैसे, देखो हमने यहाँ पे एक फॉर्मूला और पढ़ा था एल इनवर्स टी स्क्वायर का। ठीक है, तो उसका कितना था, कि, कितना होता था, टी स्क्वायर नहीं होता था, सिर्फ टी का होता था, क्या होता था, वन अपॉन पी स्क्वायर होता था ना, तो वही तो कर दिया L inverse one upon P square है, ठीक है, स्क्वायर है इक्वल टू टी। ठीक है, देखो टी की पावर कितनी है, जो यहाँ पे वन लेस है, यहाँ पे टू है तो यहाँ पे वन लेस है, तो यहाँ पे वैसी है, एन है तो वन लेस है, और अपॉन कितना यहाँ पे वन है, तो यहाँ पे भी कितना हो गया वन वन फैक्टोरियल, ये एन माइनस वन, तो यहाँ पे फैक्टोरियल एन माइनस वन। ठीक है, ये आ गया, ऐसे इसके फॉर्मूले हम फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे अगर हम निकालेंगे L inverse L cos A T का कितना होता था, कॉस ए टी का, उसका होता था P upon P square plus A square. ठीक है, तो सेम ऐसी L inverse P upon P square plus A square का कितना हो जाएगा, कॉस ए टी। ठीक है, इसका सिंपल हो गया। बट अगर हम इसमें साइन का निकालें साइन ए टी का। तो साइन ए टी का कितना कितना आता था? A upon P square plus A A square equal to, ठीक है। अगर हम इसका इनवर्स में निकालें तो one upon P square plus A square, जो ये ए था वो क्या हो जाएगा, इधर आ जाएगा वन अपॉन ए साइन के साथ, और साइन ए टी, ये हो गया इसका इनवर्स। हम inverse Laplace transform easily find कर सकते हैं अगर हमें क्या है Laplace Transform याद है, ठीक है। अब हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं। हमारा क्वेश्चन है four P plus fifteen upon sixteen P square minus twenty five, ठीक है, हमें इसे सॉल्व करना है। देखो तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने यहाँ से सिक्सटीन कॉमन ले लिया, वन अपॉन सिक्सटीन, तो अंदर कितना बचा, four P plus fifteen upon P square minus twenty five upon sixteen, ठीक है। सिक्सटीन क्यों कॉमन लिया, क्योंकि क्या हम इसका रूट निकाल सकते हैं, ठीक है। अब देखो इसे आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, <clears throat> वन अपॉन सिक्सटीन, ये हो गया four P plus fifteen upon P square minus five upon four का स्क्वायर। देखो हो गया नहीं कन्वर्ट, ठीक है। अब ये क्या कर दो, इसको सेपरेट कर दो, one upon sixteen four P upon P square minus five upon four का square plus fifteen upon sixteen अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक है, one upon P square minus five upon four का स्क्वायर हो गया है, ठीक है। फोर से कटा फोर टाइम, ठीक है, ये हो गया वन अपॉन फोर। अब हमें निकालना क्या है, इसका inverse Laplace Transform, ठीक है, fifteen upon sixteen one upon P square minus five upon four का स्क्वायर, ठीक है। अब हमें इसका inverse Laplace Transform निकालना जो हमारे पास क्वेश्चन गिवन है, तो हम क्या कर देंगे, one upon four L inverse P upon P square minus five upon four का square plus fifteen upon sixteen L inverse one upon P square minus five upon four का स्क्वायर, ठीक है। देखो यहाँ पे P square minus A square बन रहा है, ठीक है, तो ये किसमें होता था, अगर यहाँ पे प्लस होता तो ये बन जाता कॉस ए टी का, ठीक है, बट यहाँ पे क्या है, ये माइनस है, तो ये कॉस हाइपरबोलिक ए टी का बनेगा, ठीक है। और ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, फाइव अपॉन फोर है ना। और यहाँ पे देखो कॉस का पहचान यहाँ पे, यहाँ पे ऊपर क्या आ गया, पी आता है, ठीक है, और साइन में वन आता है, ठीक है। तो ये हो गया cos hyperbolic five upon four T, ठीक है। और ऐसे ही ये वाला fifteen upon sixteen sine hyperbolic five upon four T, ठीक है, सॉल्व कर दो इसे।
One upon four cos hyperbolic five upon four t. हाँ, और यहाँ पे क्या होता था, यहाँ पे इनवर्स में वन अपॉन ए भी तो आता है, one upon A, one upon A अभी बताया था ना फार्मूला, वन अपॉन ए भी आता है, तो a means five upon five upon four आएगा, ठीक है, फोर क्या चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, ठीक है। अब देखो फाइव थ्री जा एंड फोर फोर जा, तो ये आ गया plus three by four sine hyperbolic five upon four t, ये हो गया हमारा फाइनल आंसर, ठीक है। अब देखो हमने यहाँ पे फॉर्मूला का यूज किया था, क्यों, क्योंकि ये क्या है हमारे यहाँ पे हम इसको ब्रेक कर पा रहे थे, ठीक है, इसके फैक्टर कर पा रहे थे, ठीक है। अब कुछ ऐसा क्वेश्चन आएँगे जिसके हम फैक्टर नहीं कर पाएँगे, ठीक है, तो वहां पे हमें प्रॉपर्टीज का यूज करना पड़ेगा। तो वो प्रॉपर्टीज हैं क्या, ठीक है। फर्स्ट है फर्स्ट ट्रांसलेशन प्रॉपर्टी, ठीक है, इसे हम क्या पर बोलते हैं, शिफ्टिंग प्रॉपर्टी, ठीक है। ये क्या होता है, अगर L inverse small F of P equal to capital F of T है, ठीक है, तो उसके बाद क्या हो जाएगा, L inverse small P minus A equal to E की power A T F T, ठीक है। सपोज हमारे पास कोई गिवन, कोई क्वेश्चन गिवन है एफ ऑफ पी में, ठीक है, जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन गिवन था एफ ऑफ पी में, ठीक है, इसे तो हमने ब्रेक कर पाया, ठीक है, बट अगर यहाँ पे इसको हम ब्रेक ना कर पाते, इसके फैक्टर ना कर पाते हैं, तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट ट्रांसलेशन प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, ठीक है। तो हम उसे किस तरीके से ब्रेक करेंगे कि p माइनस ए की फॉर्म में वो आ जाए। अगर वो p माइनस ए की फॉर्म में आ गया तो इजिली ये ए की power A T capital F T हम इसका यूज हम यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन गिवन है, ठीक है, अगर हम इसके फैक्टर करने, करने जाएं तो देखो क्या होगा, ठीक है, ये हो गया एल इनवर्स फिफ्टीन अपॉन, इसके फैक्टर करो, ठीक है, तो इसके फैक्टर इजीली नहीं होंगे, ठीक है। तो हमने इसे किस, किस फॉर्म में तोड़ दिया, देखो पी स्क्वायर, पी स्क्वायर तो है देखो, ठीक है, फॉर्मूला क्या होता है, देखो प्लस प्लस है तो यहाँ पे क्या होगा, A square plus B square plus two A B का फॉर्म आएगा, ठीक है। तो ए स्क्वायर तो ये हो गया है, देखो टू ए बी का फॉर्म ये हो गया है, ठीक है, टू ए बी मीन्स क्या होगा यहाँ पे, टू इंटू ए कितना है पी, ठीक है, अब बचा कितना यहाँ पे, इंटू टू बचा है, तभी तो फोर पी आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, A plus two का होल स्क्वायर का ये फॉर्मूला बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये फॉर्मूला बनेगा तो जो बी स्क्वायर है वो कितना आएगा, तो बी स्क्वायर आएगा कितना, फोर, फोर आया ना, यहाँ पे थर्टीन है, अब फोर हमने यहाँ पे स्क्वायर में ले लिया है तो कितना बचा यहाँ पे, यहाँ पे बचा नाइन, ठीक है। देखो बन गया ना P plus two, P minus A, means यहाँ पे ए की माइनस ए की वैल्यू कितनी है, प्लस टू में, ठीक है। देखो अब, अब, अब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये, ये होगा एल इनवर्स, नहीं यहाँ पे देखो ई की पावर ए टी है ना, क्योंकि हमने तो क्या इस फॉर्म में हमने इसे तोड़ दिया है, ब्रेक कर दिया है, अब हमें डायरेक्ट लगाना है। तो ये ई की पावर ए टी, ई की पावर ए टी, ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, ए की वैल्यू माइनस इधर लेके चले, चले जाओ, माइनस टू हो जाएगा ये, तो ये हो गया माइनस टू टी। और देखो एफ टी कितना है, जो बचा हुआ फंक्शन रहता है हमारा एल इनवर्स, बचा हुआ फंक्शन कितना है हमारा जो अभी हमने फाइंड नहीं किया इसका, ठीक है, हमने टी में भी आंसर नहीं लेके आई, ये अभी एफ पी में ही चल रहा है, तो ये हो गया पी स्क्वायर प्लस नाइन, ठीक है, ये हो गया ई की पावर ए टी के लिए, और जो ये एफ टी है वो किससे निकलेगा, जो हम अब आगे सॉल्व करेंगे इससे, ठीक है। तब देखो ये हो गया ई की पावर माइनस टू टी, ठीक है, fifteen upon P square plus nine, ठीक है। तो ये किसका फॉर्मूला बन रहा है, फिफ्टीन, ये बच गया one upon P square plus three का स्क्वायर, किसका, किसका बन रहा है ये, प्लस में, प्लस में है मीन्स किसका बनेगा ये, साइन हाई साइन ए टी का बनेगा, ठीक है। तो साइन ए टी का, ए टी का फॉर्मूला क्या था, one upon A sine A T, और ए में ए की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, थ्री है ना, थ्री, थ्री का स्क्वायर, और sine A T means three T, three से फिफ्टीन को कैंसिल आउट करो फाइव, तो हमारा फाइनल आंसर है फाइव ई की power minus two T sine three T. ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। आती है हमारी नेक्स्ट प्रॉपर्टी, वो क्या है, second translation property. Second translation property या सेकेंड शिफ्टिंग प्रॉपर्टी कहते हैं इसे, ठीक है। देखो इसमें क्या होता है, इसमें अगर हमें, हमें हमारे पास कोई देखो L inverse small F P का कोई फंक्शन है तो आंसर किसमें आएगा, कैपिटल एफ टी में आता है, ठीक है। ये इज इक्वल टू ये गिवन रहता है, ठीक है। और देखो हमें क्वेश्चन किसमें गिवन होगा, ई की power minus A P F P, means हमारे पास क्या है, दो फंक्शन होंगे, एक ई की पावर ए पी में होगा और ए, ए, एक होगा स्मॉल एफ पी में, ठीक है। तो वो कैसे निकलेगा, तो वो देखो वो जी टी के फॉर्म में निकलेगा, और जी टी का फॉर्म कैसा है देखो, F T minus A फ़र्स्ट टाइम और सेकेंड वाला फ़ंक्शन ज़ीरो होगा, ठीक है? अगर सेकेंड वाला अगर यहाँ पे दूसरा फ़ंक्शन होता मीन्स क्वेश्चन में ही दूसरा फ़ंक्शन गिवन होता तो हम यहाँ पे ज़ीरो की जगह क्या रखते, वो फ़ंक्शन रखते, जो हमारा सॉल्व करने के बाद आएगा, ठीक है? देखो इसे और अच्छे से क्वेश्चन से समझते हैं, ठीक है? देखो, जैसे हमारे पास एक क्वेश्चन है कि e की power minus two p upon p square, ठीक है? देखो इजी क्वेश्चन, ठीक है? क्या है? E की पावर टू पी, क्वेश्चन देखो, एल इनवर्स ई की power A P F P, अगर हम इन, इन इसे कंपेयर करेंगे तो ई की पावर माइनस ए पी की वैल्यू कि, कितनी है यहाँ पे? ई की पावर माइनस टू पी और स्मॉल एफ़ पी की वैल्यू कितनी है? वन अपॉन पी स्क्वायर, है ना? ठीक है, अब हम इसको सॉल्व करते हैं। देखो तो ये तो आ गया इतना, अब हमें इसे सॉल्व करना है क्योंकि एफ़ पी की वैल्यू हमें किसमें लानी है? कैपिटल एफ़ टी में, ठीक है? तो L inverse one upon p square, आई बताया था पी स्क्वायर कितना होता है इसका? टी होता है, होता है ना? इसका L inverse one upon p square कितना होता है? टी। ये हो गया हम, हमारा फ़ंक्शन हो गया किसका? टी का, ठीक है? ये आ गया। अब देखो हमारे पास फ़ंक्शन हो गया एफ़ टी का भी है, हमारे पास ई की पावर ए पी भी है, तो हम क्या करेंगे? जी टी का फ़ंक्शन बनाएँगे, ठीक है? तो ये जी टी का फ़ंक्शन कैसे बनेगा? देखो एल इनवर्स ई की पावर माइनस ए पी की जगह माइनस टू पी, ठीक है? और क्वेश्चन क्या है? वन अपॉन पी स्क्वायर, और जो जी टी का फ़ंक्शन बनेगा वो देखो, ठीक है? देखो ये क्या है? एफ़ टी माइनस ए, मतलब जो फ़ंक्शन है और उस फ़ंक्शन फ़ंक्शन में अगर टी आ रखा है तो उसमें क्या हो जाएगा? माइनस ए हो जाएगा, ठीक है? तो हमारा फ़ंक्शन क्या है? टी टी, और जो टी है उसमें से माइनस ए होगा, ठीक है? और इसमें ए की वैल्यू कितनी है? देखो कंपेयर करो, माइनस ए माइनस टू, तो मीन्स ए की वैल्यू हो गई टू, ठीक है? तो माइनस टू आ गया है, और टी किससे ग्रेटर होगा? ए से, ए मीन्स टू से, ठीक है? ज़ीरो, ठीक है? और टी लेस देन होगा टू से। अब हम इसको क्या अब अब इसको हम आगे कैसे सॉल्व करेंगे? जो हमने वो पढ़ा था unit function, unit step function, ठीक है? उसके देखो उसे सॉल्व करेंगे। देखो ये हो गया टी माइनस टू जो हमारा फ़ंक्शन आता था, आता था ना, और यू क्या lower limit minus upper limit, ठीक है? हमारे पास क्या है? अपर लिमिट गिवन है, तो क्या कर दो टी माइनस टू जो हमारे पास लिमिट गिवन है, यह हो गया हमारा फाइनल आंसर, ठीक है? क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है? इसमें दो दो फ़ंक्शन गिवन है। अब देखो क्या होगा इसमें, फर्स्ट हम एल इनवर्स निकालेंगे, इसको हम अलग अलग सेपरेट कर देते हैं। सेपरेट करने से क्या होगा, देखो ई की power minus p one upon p square first function बन गया, सेकेंड फ़ंक्शन क्या बनेगा? एल इनवर्स ई की पावर माइन थ्री ई की power minus three p into one upon p square हमारा बन गया सेकेंड फ़ंक्शन ठीक है? तो अब पहले हम इस फ़र्स्ट फ़ंक्शन के लिए सॉल्व करेंगे। तो इस फ़र्स्ट फ़ंक्शन के लिए देखो वन अपॉन पी स्क्वायर ठीक है? पहले तो इसे कंपेयर करो ई की power minus a p equal to e की power minus p a means यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है? वन ठीक है? और अगर हम L inverse one upon p square निकालेंगे तो इसकी वैल्यू आती है टी जो होती है कैपिटल एफ़ टी होता है ना? अब देखो ए की वैल्यू गिवन है फ़ंक्शन भी गिवन है तो जी टी के फ़ंक्शन में कन्वर्ट करो तो क्या हो जाएगा ये? जी टी का फ़ंक्शन जो फ़ंक्शन होता है उस, उसमें टी माइनस ए करते हैं minus means one minus one हो गया, ठीक है? और ये हो गया टी वन से ग्रेटर है और ज़ीरो if T किससे है? वन से लेस है, ठीक है? ये और इस आगे सॉल्व करेंगे तो क्या होता है? जो हमारा पहले फ़ंक्शन है, ठीक है वो, और फिर यू से हम क्या करते हैं? टी माइनस जो हमारा क्या है? लोअर लिमिट है। लोअर लिमिट तो है नहीं तो टी माइनस जो अपर लिमिट है माइनस वन ये हो गया हमारा फाइनल आंसर मतलब फ़र्स्ट फ़ंक्शन का फाइनल आंसर ऐसी सेकंड फ़ंक्शन निकालो तो सेकंड फ़ंक्शन का क्या है? ई की पावर माइनस थ्री पी तो यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी है? थ्री है ना? <clears throat> और वन अपॉन पी स्क्वायर वही वन अपॉन पी स्क्वायर मतलब टी ठीक है? तो अब निकालो इसका ही फ़ंक्शन तो t minus a means three and second zero और ये टी ग्रेटर थ्री से और टी लेस थ्री से हो गया। अब इसका भी निकालो तो ये हो गया t minus three u t minus three ठीक है, आ गया। अब अगर, अब हमारा फाइनल आंसर क्या होगा? ये और ये इसको हम क्या कर देंगे? ऐड कर लेंगे, जो हमारा साइन है बीच में। अगर प्लस का है तो प्लस, अगर माइनस है तो माइनस। तो फाइनल आंसर हो गया t minus one u t minus one minus t minus three u t minus three. ये आ गया हमारा फाइनल आंसर। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है Change Of Scale Property. ठीक है, देखो इसमें क्या होगा, हमें क्वेश्चन में गिवन होगा L inverse capital F of P equal to, नहीं small f of P is equal to capital F of T हमें गिवन होगा। ठीक है, और हमें पूछा क्या होगा कि L inverse small f A P हमें पूछा होगा। ठीक है, तो इसका डायरेक्ट कैसे निकलेगा, वन अपॉन ए जो हमारे पास जो क्वेश्चन है एफ टी का, ठीक है, उसमें क्या कर देंगे, टी अपॉन ए कर देंगे, जहां जहां टी होगा वहां उसके अपॉन में हम ए कर देंगे। ठीक है, बट कंडीशन क्या है यहाँ पे कि जहां जहां पी होगा क्वेश्चन में एफ ऑफ पी उसमें ए का मल्टीप्लाई होना चाहिए। ठीक है, देखिए जैसे हमने एक एग्जांपल ले लिया, अगर नहीं है यहाँ पे ए का मल्टीप्लाई नहीं है, कुछ नहीं है तो आपको करना है मल्टीप्लाई, ठीक है? अब देखो, जैसे एक एग्जांपल ले लिया कि one upon P minus A equal to कितना दे रखा है? ई की पावर ए टी दे रखा है, ठीक है? ये फॉर्मूला भी होता है, ठीक है? और हमें पूछा क्या है कि L inverse one upon A P minus A की वैल्यू हमें पूछी गई है, ठीक है? तो ये देखो, अगर हम अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा ये? A P minus A one upon हो रहा है ना? ठीक है? तो जहाँ पे पी है वहाँ पे ए तो आ गया है, ठीक है? तो जो हमारा डायरेक्ट फॉर्मूला है वो लगाओ तो हो जाएगा वन अपॉन ए और जो एफ़ टी अपॉन ए मतलब जो हमारा फ़ंक्शन है, क्या है? ई की पावर ए टी तो उसमें जहाँ जहाँ टी है वहाँ वहाँ ए अब टी अपॉन ए कर दो तो टी अपॉन ए ठीक है? ए से ए कैंसिल आउट हो गया तो हमारा आंसर आ गया वन अपॉन ए ए की पावर टी ठीक है? ये आ गया हमारा आंसर ठीक है? हमने एक एग्जाम्पल लिया था। देखिए है बहुत ही सिंपल है, ठीक है? ये वन टू थ्री क्वेश्चन है, ठीक है? अब आप जो मैंने अभी तक पढ़ाया है, ठीक है? आप क्या, आपको क्या करना है? इन तीनों क्वेश्चन में वो सारे अप्लाई करने, ठीक है? कि कौन सा क्वेश्चन किस मेथड से सॉल्व होता है। सिंपल सिंपल हम फॉर्मूला लगा के कर सकते हैं, या फ़र्स्ट ट्रांसलेशन या सेकंड ट्रांसलेशन या Change Of Scale Property, ठीक है? तो ये आपको खुद ट्राई करके देखना है।